दिल्ली के पूर्व मुख्यमंतरी अर्वीन केजरिवाल ने फ्लैग स्टाफ रोड स्टित सीम आवास खाली कर दिया है वे आज दोपेहर लुटियंस दिल्ली में फिरोज शाह रोड पर बंगला नंबर पांच में शिफ्ट हो गए हैं यह बंगला पज़ाप से आम आद्मी पार्टी के राजस अबा सांसत अशोक मितल को आवंटित है केजरिवाल अपनी पती सुनिता केजरिवाल माता पीता और दोनों बच्चों के साथ शिफ्ट हुए हैं अशोक मितल और उनकी पत्नी ने सभी को अपने घर में स्वागत किया मितल ने बदाया कि केजरिवाल गेस्ट के तौर पर उनके घर में शिफ्ट हुए हैं केजरिवाल ने 17 सितंबर को दिल्ली के मुख्य मंत्री पत्स से इस्तीफा दिया था उन्होंने सिये मावास और सभी सरकारी सुविदाएं छोड़ने का एलान किया था मुख्य मंत्री शिरी अर्विन केजरिवाल जी ने जब कुछ दिन पहले अपने पत्स से मुख्य मंत्री के पत्स से स्तीफा दे दिया तो मुझे कुछ समय बात पता लगा कि उनके पास तो रहने के लिए कोई घर ही नहीं है फिर मैंने उनको निमंत्रन दिया कि आप मेरे पास मेरे दिली के घर में मेरे महमान के तोर पे आके रहिएगा मुझे खुशी होगी पार्टी के और कारे करताओं ने भी और नेताओं ने भी उनको शाद ऐसा ही निमंत्रन दिया लेकिन अम मुझे पता लगा और खुशी हुई मुझे ये पता लगने पर कि माननी शिरी अर्विंद के जिर्वाल जी ने मेरे घर का चुनाव किया है और मेरे साथ रहने का फैंसला किया है जब तक कि उनको कोई और गार नहीं मिल जाता है तो मैं आम आदनी पार्टी के कारे करता के तोर और सांसट के तोर पे ये मेरे लिए एक खुशी का मुखा है कि वो मेरे साथ आके रहेंगे और मुझे उनसे सीखने का बहुत मुखा में लेगा और मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले चनाव में जो दिल्ली के चनाव होंगे जनता उनको भरपूर समर्थन देगी जैसे पाले देती रही है और वो द्वारा पूरे भूमत से दिल्ली के मुख्य मंत्री की कुर्सी संभालेंगे